Welcome back everyone. देखिए 35 से 36 दिन का टाइम है। रिवीजन का जो घंटे हैं आप लोग बढ़ा दीजिए, 10 तक पहुंचा दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। टेस्ट नंबर 55 है फॉर यूपीएससी प्रीलिम्स 2019 एग्जामिनेशन के लिए 2 जून का एग्जाम है। एक प्रश्न आपका दिख रहा है यहाँ पर, इसका आंसर दे दीजिए। विश्व पुस्तक दिवस का आयोजन कौन करता है? विश्व ब्रिक्स देशों का समूह, यूनेस्को, विश्व बैंक या विश्व आर्थिक मंच। बेल आइकन को प्रेस कर देना फॉर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। अगर वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक जरूर करना। चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट। देखिए जितने भी इसमें प्रश्न हैं सारे के सारे करंट अफेयर्स से लिए गए हैं, जो अभी हाल ही में समाचारों में थे, न्यूज़ में थे। देखिए न्यूज़ में बहुत सारी चीज़ें रहती हैं, उसमें बहुत कचरा भी रहता है, लेकिन हमको तो उसमें इम्पोर्टेंट निकालना है ना, जो अपने एग्ज़ाम में आ सके। तो जितना भी है इसके अंदर सारा का सारा इम्पोर्टेंट है, और एक से दो प्रश्न इसमें शायद फंस जाएं, इसलिए अच्छे से इसको सुनना, रिवाइज़ करना और याद रखना। चलिए पहला प्रश्न है स्क्रीन पर। विश्व पुस्तक दिवस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 23 अप्रैल को दुनिया भर में विश्व पुस्तक दिवस का आयोजन किया गया, 23 अप्रैल को, तो करेक्ट है। यूनेस्को हर साल इस मौके पर कार्यक्रमों का आयोजन करता है और विश्व पुस्तक दिवस की थीम तैयार करता है। यूनेस्को करेक्ट है, देखिए यूनेस्को ही करता है। इस अवसर पर मलेशिया के कुआलालंपुर शहर को 2019 के लिए World Book Capital के तौर पर चुना गया है। 2019 मतलब इस साल के लिए। तो ये गलत है, देखिए ये यूएई को, यूएई के शारजहाँ को चुना गया है। ये कुआलालंपुर और को 2020 के लिए चुना गया, मतलब अगले वर्ष के लिए, एक वर्ष पहले से वो को हो देता है ना अनाउंसमेंट। तो कुआलालंपुर शहर 2020 के लिए है World Book Capital, और 2019 के लिए जो World Book Capital है वो है शारजहाँ, कहाँ का? यूएई का, और इसका अनाउंसमेंट 2018 में हो गया था। तो कौन सा कथन सही हो जाएगा इसमें? केवल पहला और दूसरा। तो देखिए 23 अप्रैल को दुनिया भर में विश्व पुस्तक दिवस का आयोजन किया गया। यूनेस्को हर साल इस मौके पर कार्यक्रमों का आयोजन करता है और विश्व पुस्तक दिवस की थीम तैयार करता है। इस अवसर पर यूएई के शहर शारजहाँ, ये नाम याद रखिए, 2019 के लिए World Book Capital इसी को दिया गया है, मतलब इसी को चुना गया है। मलेशिया के कुआलालंपुर शहर को 2020 के लिए World Book Capital के तौर पर चुना गया है। इसका निर्माण एक वर्ष पहले ही कर लिया जाता है, मतलब इसका निर्णय एक वर्ष पहले ही कर लिया जाता है। ये इंपॉर्टेंट है और 2 जून को आ सकता है। सेकंड प्रश्न है, विश्व पुस्तक दिवस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फिर से स्टेटमेंट है कुछ। किताबी दुनिया में कॉपीराइट एक अहम मुद्दा है, है इसलिए विश्व पुस्तक दिवस पर इस मुद्दे पर भी जोर दिया जाता है, दिया जाता है, करेक्ट है। इसी वजह से दुनिया के कई हिस्सों में इसे विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, करेक्ट है। देखिए ये भी यूनेस्को थीम की मदद से लोगों के बीच किताब पढ़ने की आदत को बढ़ावा देता है। बिल्कुल देता है, ये भी करेक्ट है। तो तीनों के तीनों स्टेटमेंट इसमें करेक्ट हो जाते हैं, क्योंकि सारे के सारे स्टेटमेंट करेक्ट हो जाते हैं, इंपॉर्टेंट है, इसलिए एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं है। तीसरा प्रश्न है, देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में आ सकता है, अच्छे से सुनना इसको। एशियन टी अलायंस हुआ एक, एशियन टी अलायंस ATA के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट है, विचार कीजिए। हाल ही में चाय का उत्पादन और चाय की खपत करने वाले देशों ने एशियन टी अलायंस, नाम क्या है, एशियन टी अलायंस का गठन किया है, किया है, करेक्ट है। यह गठन भारत की राजधानी नई दिल्ली में किया गया है। देखिए सारी चीज़ें नई दिल्ली में नहीं होंगी, ये गलत है। ये चीन के गुइझोउ में हुआ है। इस अलायंस में भारत, चीन है, श्रीलंका है, जापान है और कनाडा नहीं है। देखिए इसमें, इसलिए गलत हो गया ये, कनाडा शामिल नहीं है इसमें, इसमें इंडोनेशिया है, कनाडा कहाँ से आ गया। तो पहला करेक्ट है, दूसरा गलत है। चीन में हुआ है इसका गठन और इसमें कनाडा नहीं है, इसमें है भारत, चीन, श्रीलंका, जापान और इंडोनेशिया। तो केवल एक यहाँ पर हो जाएगा सही। तो देखिए एशियन टी अलायंस नाम याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। हाल ही में चीन का चाय का उत्पादन और खपत करने वाले देशों ने एशियन टी अलायंस का गठन किया है। यह गठन चीन के गुइझोउ में किया गया है। इस अलायंस में भारत, चीन, श्रीलंका, जापान और इंडोनेशिया शामिल हैं। और देखिए यही सबसे ज़्यादा चाय का उत्पादन और खपत करते हैं। एशियन टी अलायंस का उद्देश्य चाय व्यापार, सांस्कृतिक आदान प्रदान करना, प्रौद्योगिकी आदान प्रदान करने के साथ साथ वैश्विक स्तर पर चाय को बढ़ावा देने की दिशा में काम करना है। तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकता है। एशियन टी अलायंस पांच राष्ट्रों ने मिलकर शुरू किया ये। चीन है, श्रीलंका है, भारत है, जापान है और इंडोनेशिया है, इनको याद रखना। ये सारे के सारे एशियन कंट्री हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में वैज्ञानिकों ने तेल की खपत करने वाले बैक्टीरिया की खोज की है। यह बैक्टीरिया कहाँ पाया जाता है बताइए? सुंड्रा गर्त में, मतलब सुंड्रा ट्रेंच में। कहाँ है सुंड्रा ट्रेंच? इंडियन ओशियन में। मेरियाना गर्त कहाँ है? मेरियाना ट्रेंच पैसिफिक ओशियन में। लक्षद्वीप तो इंडिया का ही पार्ट है, मन्नार की खाड़ी भी पता ही होगा आपको कहाँ पर है। तो देखिए ये जो है बैक्टीरिया की जो खोज की है ये मेरियाना गर्त में की है, मतलब पैसिफिक ओशियन में। देखिए ये खोज इंपॉर्टेंट हो सकती है। फॉर एग्जांपल देखिए हजारों लाखों गैरल जो है वो जो फ्यूल होता है, जो ऑयल होता है, तेल होता है, वो समुद्र की सतह पर फैल जाता है जब उसको शिप के द्वारा ले जाया जाता है। तो इससे क्या होता है, देखिए जो मछली होती हैं, जो जू प्लैंकटन, फाइटो प्लैंकटन होते हैं, उनके ऊपर फैल जाएगा, एक लेयर बना लेता है जिससे ऑक्सीजन जल के अंदर वो जा ही नहीं पाती फिर, और फिर वो लंबे समय तक स्थायी रूप से पड़ा रहता है वहाँ पर। लेकिन अगर कोई ऐसा बैक्टीरिया हो जो उस तेल को खा जाए तो जो लंबे समय तक का जो पॉल्यूशन है वाटर का वो रुक जाएगा। तो ये ऐसे बैक्टीरिया की खोज की है वैज्ञानिकों ने, कहाँ पर की है? मैरियाना गर्त में की है। और मैरियाना गर्त कहाँ पर है? पैसिफिक ओशियन में, इसको याद रखना। तो देखिए, हाल ही में वैज्ञानिकों ने मैरियाना गर्त में एक विशेष प्रकार के जीवाणु की खोज की है। शोधकर्ताओं ने गर्त से लिए गए एक सैंपल में ऐसे सूक्ष्म जीवों को पाया है जो तेल जैसे यौगिकों को खाते हैं। देखिए, तेल जैसे यौगिकों को खाते हैं और फिर ईंधन में इसका उपयोग भी कर लेते हैं। यह एक ऐसी खोज है जो रिसाव के कारण फैले तेल को हटाने के लिए स्थायी तरीका प्रदान कर देगी, स्थायी रूप से हटा देगी और जल प्रदूषण में मदद कर देगी, जिससे जलीय जीव जंतुओं की बचाव हो सकेगा। पांचवा प्रश्न है, पृथ्वी दिवस अर्थ डे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 22 अप्रैल को पूरी दुनिया में पृथ्वी दिवस मनाया गया, करेक्ट है। पृथ्वी दिवस नेटवर्क पूरी दुनिया में इस दिवस का आयोजन करता है। पृथ्वी दिवस नेटवर्क ही पृथ्वी दिवस का आयोजन करता है, अर्थ डे का, करेक्ट है। इस वर्ष पृथ्वी दिवस की थीम प्रोटेक्ट our species है। देखिए करेक्ट है, तीनों का तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट हो जाते हैं और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने टेस्ट का जो प्रश्न है दूसरी बार रखा है, एक बार और भी पूछा है पहले। अगला प्रश्न है एजेंट ऑरेंज। एजेंट ऑरेंज अभी हाल ही में समाचारों की सुर्खियों में था, क्या है बताइए? परसों के न्यूज़पेपर में था। क्या है एजेंट ऑरेंज? पश्चिमी घाट में खोजी गई जंगली ऑरेंज की प्रजाति, एक्चुअली कल के न्यूज़पेपर में था। पश्चिमी घाट में खोजी गई जंगली ऑरेंज की प्रजाति एक हर्बिसाइड है, एक माइक्रो सैटेलाइट है, या भारत के नॉर्थ ईस्ट राज्यों में खोजी गई ऑरेंज की एक बौनी प्रजाति। क्या है ये? देखिए एक हर्बिसाइड है, साइड ये वाला साइड, वो साइड वाला साइड नहीं, साइड का मतलब समझते हो? साइड का मतलब होता है हत्या, जैसा होता है ना वो ये पढ़ते होगे आप इंग्लिश में, one word substitution, fratricide, matricide, homicide, regicide, राजा की हत्या, ये वो। तो यहाँ साइड का मतलब है हत्या। किसकी हत्या? हरवी। हरवी का मतलब हर्ब मतलब घास फूस, पौधे, पेड़ पौधे, तो हर्बिसाइड। तो ये एजेंट ऑरेंज एक हर्बिसाइड है। ये हाल ही में न्यूज़ में, समाचारों की सुर्खियों में क्यों बना हुआ है समाचारों की सुर्खियों में? देखिए 1960 में वियतनाम और इसके बीच हुआ था युद्ध अमेरिका के। अब अमेरिका ने क्या किया, हजारों ये क्या बोलते हैं जो हर्बिसाइड है ना, ये एजेंट ऑरेंज, उनको वियतनाम के जंगलों में बस ये उसको फैलाया, मतलब ये हेलीकॉप्टर से उसको छिड़काव किया, ऊपर से डाला इन्होंने जंगलों में, ताकि जो जितने भी वहाँ जो लड़ाकू छिपे हुए थे उनका मतलब पूरा वो तहस नहस हो जाए सब कुछ, और वो खाना वाना जो भी वहाँ भोजन बनाते हैं पेड़ों से प्राप्त करते हैं, वो पूरा मतलब जो उनका हैबिटाट है वो सब ख़राब हो जाए। और उसकी वजह से वहाँ पर देखिए कैंसर जैसी बीमारी और अभी तक वहाँ के जो हैं विकलांग बहुत सारी जो उनकी संतानें पैदा हो रही हैं। चलिए डिटेल में इसको बताता हूँ, मोटा मोटा तो समझा दिया। देखिए पूरा आर्टिकल है, पूरा पेज पर अच्छे से इसको सुनना मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। देखिए एजेंट ऑरेंज एक हर्बिसाइड है जो वनों और फसलों को ख़त्म करने के लिए उन पर डाला जाता है। देखिए वन है ये। इसका प्रयोग 1960 के दशक में अमेरिका ने वियतनाम के ऊपर किया था। अमेरिका ने वियतनाम के ऊपर किया था जब उनके बीच युद्ध चला था। अमेरिका ने युद्ध के दौरान वियतनाम है, ये वियतनाम है, वियतनाम के देहाती में वे, वे, वियतनाम के देहाती में वियतनाम के देहाती जंगलों में वियतनाम के देहाती वियतनाम के देहाती जंगली इलाकों में करोड़ों गैलन कीटनाशक एजेंट है। देखिए ये कीटनाशक एजेंट एजेंट ऑरेंज बरसाया ताकि वहाँ किसी भी प्रकार की खेती न की जा सके और जंगलों में छिपे लड़ाकों के लिए गुजर बसर करने में परेशानी खड़ी की जा सके। एजेंट ऑरेंज में भारी मात्रा में डायोक्सिन होता है। देखिए ये आई इंपॉर्टेंट लाइन, एजेंट ऑरेंज में भारी मात्रा में होता है डायोक्सिन। डायोक्सिन क्या है? जिससे कैंसर जैसी भयावह बीमारियां उत्पन्न होती हैं। एक अनुमान के मुताबिक इससे वहां 48 लाख नागरिकों की मौत हो गई थी या विकलांग हो गए थे। इसके साथ ही लाखों बच्चे अनुवांशिक बीमारियों के साथ पैदा हुए थे। हाल ही में अमेरिका ने वियतनाम में स्थित पूर्व एजेंट ऑरेंज भंडारण स्थल की सफाई हेतु एक कार्यक्रम की शुरुआत की है, इसलिए ही ये न्यूज़ में है। तो ये पूछा जा सकता है कि क्या है, तो ये एक हर्बिसाइड है। एजेंट ऑरेंज एक हर्बिसाइड है जो क्या करता है, फलों और फसलों का नाश करता है और इससे क्या हो सकता है, कैंसर जैसी भयावह बीमारियाँ उत्पन्न होती हैं और इसमें डायोक्सिन नामक एक कंपाउंड पाया जाता है जो कैंसर फैलाता है। <clears throat> याद रखना इसको। चलिए इंपॉर्टेंट है। देखिए गरिया पूजा महोत्सव क्वेश्चन नंबर सेवन है। गरिया पूजा महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? बिहार, त्रिपुरा, मेघालय, पश्चिम बंगाल। तो ये न्यूज़ में था, ये इंपॉर्टेंट है। यूपीएससी आर्ट एंड कल्चर के थ्रू इसका क्वेश्चन पूछ सकती है। त्रिपुरा में मनाया जाता है, त्यौहार है। इसमें होता क्या है, देखिए गरिया पूजा में ये बांस है, इस बांस का एक पेड़ है ना, बांस का जो होता है, तो इस पर माला ये पहनाते हैं लोग, तिलक उलक लगा के इसकी पूजा करते हैं। और ये कहाँ होता है? त्रिपुरा में होता है। तो देखिए गरिया पूजा त्रिपुरा का एक प्रमुख त्यौहार है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार यह पर्व चैत्र माह के अंतिम दिन से लेकर वै वैशाख महीने के सातवें दिन तक चलता है।
त्रिपुरी और रियांग जो जनजातियां हैं, त्रिपुरी और रियांग जनजातियां इसे फसल के त्यौहार के रूप में मनाती हैं। इस त्यौहार में एक बांस के खंभे की फूलों और मालाओं से पूजा की जाती है, जो कि भगवान गरिया का प्रतीक होता है। देखिए जब बांस का खंभा, इसकी फूलों और मालाओं से लोग पूजा कर रहे हैं, यहाँ डांस कर रहे हैं। अभी हाल ही में 21 अप्रैल को त्रिपुरा में मनाया गया, इंपॉर्टेंट है। 21 अप्रैल को त्रिपुरा में मनाया गया, लेकिन 2 तारीख को, 2 जून को यूपीएससी में आ सकता है, याद रखना। गरिया पूजा कहाँ पर? त्रिपुरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित झीलों पर विचार कीजिए। नागिन झील, डल झील, मानसार झील। उपरोक्त में से कौन सी जम्मू कश्मीर की झीलें हैं या जम्मू कश्मीर में पाई जाती हैं? तो देखिए डल तो है ही है। अब डल है आपको पता होगा, थोड़ी बहुत जीएस पढ़ी होगी, तो ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, आंसर या तो ये है, ये है। तो डल भी है, नागिन भी वही है, तो नागिन का भी अगर क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट तो ये भी नहीं हो सकता, तो यही हो जाएगा। देखिए तीनों होंगे फिर तो मानसार झील भी वही है। तो देखिए जम्मू कश्मीर की कुछ प्रमुख झीलें हैं, अंग्रेजी में याद कर लो। डल झील है, हाँ, वुलर लेक है, नागिन लेक और सुरिनसर लेक है, मानसार लेक है, पेंगोंग लेक है और सो मिरिरी लेक है। ये इंपॉर्टेंट लेक हैं, डल, वुलर, नागिन, सुरिनसर, मानसार, पेंगोंग और सो मिरिरी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए, ट्रोजन हॉर्स और वॉर्म। निम्नलिखित में से कौन से कंप्यूटर की प्रणाली को नुकसान पहुंचाते हैं, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर को, उनको फाइलों को नुकसान पहुंचाते हैं, बताइए। तो अभी देखिए, फिर अभी टेस्ट कराया था मैंने इनका दो तीन दिन पहले, इनको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोनों के दोनों, ट्रोजन हॉर्स और वॉर्म दोनों के दोनों। तो ये दोनों के दोनों कंप्यूटर को नुकसान बनाने वाली प्रणालियाँ हैं। वर्म तो देखिए एक तरह से कोड ही है। फॉर एग्जांपल स्पैम मेल के द्वारा आया, आपने क्लिक कर दिया, माउस मार दिया उस पर, वो खुद ही रन करने लगेगा, आपकी फाइलों में घुसने लगेगा, नंबर आने शुरू हो जाते हैं स्क्रीन पर। कभी किसी किसी बॉलीवुड की मूवी में दिखाया होगा ना हैकर कैसे हैक करते हैं उसको, इतना आप करोगे ना उसको स्विच, ये टर्न ऑफ करोगे तो टर्न ऑफ ही नहीं होगा, फाइलों में घुस जाता है वो सारा। और कभी कभी तो आप वर्क करते रहते हो, आपकी फाइलें खोलकर आपका जो डेटा है वो वहाँ हैकर के पास पहुँचा देता है। ट्रोजन हार्स भी इसी तरह का काम करता है, एक तरह से वायरस ही हैं दोनों जो हमारे कंप्यूटर प्रणाली को नुकसान पहुँचाते हैं। हाल ही में न्यूज़ में थे और यूपीएससी में पूछे जा सकते हैं प्री हाँ पीटी में। दसवां प्रश्न है, अगर आप भारत भ्रमण करें और उत्तर से दक्षिण की ओर यात्रा करें, मतलब उत्तर से दक्षिण की ओर यात्रा करें अगर मैप में, निम्नलिखित धरोहर आप लोगों को दिखाई देंगी। एक तो है लिंगराज देवता का मंदिर, दूसरा है तिरुमला वेंकटेश्वर मंदिर, बृहदेश्वर मंदिर, नैना देवी मंदिर। इन मंदिरों को उत्तर से दक्षिण की ओर सजाना है, नॉर्थ टू साउथ। चलिए आ जाइए, देखिए कौन सा होगा इनमें से। सबसे पहले तो देखो ये है कहाँ का। देखिए लिंगराज देवता का मंदिर तो सुना ही होगा कहाँ पर है, उड़ीसा में है शायद ये।
और नैना देवी मंदिर कहाँ पर है? नैना देवी टेम्पल ये उत्तराखंड में। बृहदेश्वर फेमस मंदिर है तमिलनाडु का, तंजौर तमिलनाडु। अब तिरुमाला वेंकटेश्वर मंदिर ढूंढो कहाँ पर है। या तो ये तमिलनाडु में भी हो सकता है, ये कर्नाटक में भी हो सकता है, केरल में तो नहीं हो सकता, लेकिन तमिलनाडु केरल में इसके ज़्यादा चांस हैं। वेंकटेश्वर नाम इस तरह के जो नाम होते हैं वो साउथ में ही चलते हैं, या आंध्र प्रदेश में भी हो सकता है। तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी। सबसे उत्तर में नैना देवी, उसके नीचे आओगे तो पड़ेगा उड़ीसा, उड़ीसा में है लिंगराज देवता का मंदिर, उसके थोड़ा सा नीचे चलोगे तो पड़ेगा आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश में है तिरुमाला वेंकटेश्वर मंदिर, और सबसे नीचे साउथ में पड़ेगा आपको बृहदेश्वर मंदिर, कहाँ पर? तंजौर में। तो लिंगराज देवता का मंदिर हो गया भुवनेश्वर, उड़ीसा में, उड़ीसा में हो गया लिंगराज देवता का मंदिर, और तिरुमाला वेंकटेश्वर मंदिर हो गया आंध्र प्रदेश में, बृहदेश्वर मंदिर हो गया तंजौर तमिलनाडु, नैना देवी का टेम्पल हो गया सबसे ऊपर है ना उत्तराखंड में नैनीताल में। तो एक नंबर पे ये आ जाएगा, दो नंबर पे ये आ जाएगा, तीन नंबर पे इसको रख दो, चौथे नंबर पे इसको रख दो, तो इसलिए हमारा जो आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा। तो चलिए देखिए, नैना देवी मंदिर नैनीताल उत्तराखंड में, लिंगराज देवता का मंदिर उड़ीसा में, तिरुमाला वेंकटेश्वर मंदिर आंध्र प्रदेश में, और बृहदेश्वर मंदिर तंजौर तमिलनाडु में। और इस तरह के प्रश्न यूपीएससी के फेवरेट होते हैं, बहुत पूछती हैं एग्जाम में, इनका रिपीटेशन करती रहती हैं, इसलिए मंदिरों को उनकी शैलियों को अच्छे से रिवीजन मार लीजिए। समय कम है, पैंतीस से छत्तीस दिन है, अपना जो टाइम टेकिंग है पढ़ने का वो बढ़ा दीजिए। देखिए आठ से दस घंटे पे ले आइए सीधे, और बारह कर दो सीधे, जितना हो सके उतना रिवाइज़ करो। Thanks for watching. Link playlist का वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में है।